Rathore Reaction channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और इतिहास की नई जानकारियां पाइए।
जय माँ भवानी। आप सभी का स्वागत है आपके और हमारे YouTube channel Rathore Reaction में। आज की हमारी कहानी है ये। जय माता जी की। बात उस समय की है जब मारवाड़ में मालदेव का शासन था। राव मालदेव एक बहुत ही पराक्रमी और वीर शासक थे। उनकी प्रसिद्धि बहुत ज़्यादा थी और उनके अधीन भी बहुत सा क्षेत्र आता था। मालदेव एक पराक्रमी योद्धा थे और मैं कोशिश करूंगा कि आगे मालदेव जी पे भी एक वीडियो ले आऊं। अगर सब कुछ सही रहा तो मैं शायद कोशिश करूंगा। लेकिन आज की कहानी है जैता और कुंपा की, जो कि राव मालदेव के वीर सेनापति थे। और वो इतने वीर और पराक्रमी थे कि शायद मालदेव की इन सारी विजयों के पीछे कारण भी यही था कि उसके सेनापति जैता और कुंपा थे। दिल्ली में उस समय शेर शाह सूरी का शासन था। शेर शाह एक महत्वाकांक्षी और कुटिल शासक था। वो पूरे भारत पर अपना शासन स्थापित करना चाहता था। लेकिन जब उसने सुना कि राजस्थान में मारवाड़ में एक शासक है मालदेव, जिसने तकरीबन तकरीबन पूरे राजस्थान के ऊपर अधिकार कर रखा है, अगर उसे परास्त कर दिया जाए तो राजस्थान को अपने कब्जे में लेना आसान हो जाएगा। फिर आया वो दिन 1544, सुमेल गिरी स्थान पर सुमेल का युद्ध। शेरशाह सूरी और मालदेव की सेनाएं आमने सामने थी। मालदेव की सेना की संख्या देखकर शेरशाह के पसीने छूट गए कि इतनी सेना के आगे वो नहीं टिक सकेगा। और फिर वही घिसा पिटा एक गंदी सी चाल चलना, जो एक मतलब परमानेंटली आप लिख लो कि अगर कोई कब्जा कर सका है या उसने कब्जे की कोशिश की है, राजपूतों को, हिंदुओं को हिंदुस्तान में आने की कोशिश की, उन्हें हराने की कोशिश की है, तो उनके पीछे एक ही वजह रही है, एक चाल, जो कि शायद हमारे हिंदुस्तान के राजा नहीं चलते थे, धर्म युद्ध लड़ते थे और बाकी वाले नहीं। तो उसने भी एक बहुत ही घटिया चाल चली।
उसने जो तंबू लगा रखे थे मालदेव के सैनिकों ने, जैता और कुंपा के तंबुओं के आगे उसने दो खत डलवा दिए और एक खत मालदेव के तंबू के आगे डाल दिया। और जैता और कुंपा के जो तंबू थे उनके अंदर कुछ सोने की मोहरें भी डाल दी। जब सुबह के समय मालदेव उठे तो उन्होंने उनकी नज़र उस खत पे गई जो उनके तंबू के बाहर पड़ा था। मालदेव ने जब उसे खोला तो उसमें लिखा था कि जैता और कुंपा, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया जो तुमने मेरा साथ दिया। मैंने तुम्हें कहा था कि मालदेव को बहला फुसला कर लेके आओ और फिर उसकी हम मिलकर हत्या कर देंगे, और इसका इनाम तुम्हें मिल चुका है। तुम्हारे तंबू में मैंने मोहरें रखवा दी है। जब मालदेव ने तंबू जाकर देखा तो उसे सचमुच वहां मोहरें मिल गई और मालदेव को जैता और कुंपा पे शक हो गया। ये शायद मालदेव की सबसे बड़ी मैं गलती कहूंगा या भूल कहूंगा, क्योंकि जो जैता कुंपा उसके हर विजय अभियान में उसके साथ थे वो उसे कभी धोखा नहीं दे सकते, लेकिन मालदेव को पूरी तरह उन पे शक हो चुका था और उसने अपनी सेना को बुलाया और कहा कि जैता और कुंपा मिल चुके हैं शेरशाह के साथ, इसलिए हमें वापस चलना चाहिए। जैता और कुंपा ने बहुत समझाने की कोशिश की कि मालदेव जी ये लोग चाल चल रहे हैं, आप वापस मत जाइए। तो मालदेव ने कहा कि तुम मेरे सबसे विश्वास पात्र सेनापति थे, शायद इसीलिए मैं तुम्हें जीवन दान दे रहा हूं, लेकिन अब मैं यहां नहीं रुकूंगा। इस पर जैता और कुंपा ने वहां उपस्थित सैनिकों से कहा कि मालदेव जी वापस जा रहे हैं, लेकिन हम दोनों वापस नहीं जाएंगे, क्योंकि मैं जीते जी इस दुष्ट को अपनी मातृभूमि के ऊपर कदम रखने नहीं दूंगा। अपनी राजपुताने की धरती पर इस नीच के कदम पड़े उससे पहले मैं मर जाना पसंद करूंगा। मैं तो ये युद्ध लड़ूंगा, मेरे साथ आप लोग कौन-कौन आओगे? ऐसा कहने पर उस पूरी सेना में से कुछ सैनिक थोड़े बहुत जैता और कुंपा के साथ हो लिए, बाकी तीस चालीस हजार की संख्या में सैनिक थे, वो सारे मालदेव के साथ वापस चले गए। शेरशाह की सेना अब जैता और कुंपा से ज्यादा हो चुकी थी। जैता कुंपा फिक्र में पड़ गए कि हम रुक तो गए, लेकिन क्या हम शेरशाह के सामने लड़ पाएंगे? ऐसा विचार करते हुए वो थोड़े टहलते टहलते पास में ही एक तालाब था, उसकी पाल पे जाकर बैठ गए। जब वो दोनों बैठे विचार कर रहे थे तभी वहां पे कुछ औरतें पानी भरने आई।
तो उन दोनों ने उनकी बातें सुनी। वो औरतें आपस में कह रही थी कि तुमने सुना है कि शेर शाह हमारी सीमा पे आके बैठ गया है, अब वो हमारे राजपुताने पर भी अधिकार कर लेगा। इस पर दूसरी ने कहा कि मालदेव जी हमारी रक्षा के लिए है, तब तक शेर शाह की हिम्मत नहीं पड़ेगी कि वो राजपुताने पर अधिकार करे। इस पर दूसरी बोली कि सुना है कि मालदेव तो सेना लेके वापस चले गए हैं। इस पर वहाँ पर उपस्थित एक छोटी सी बच्ची ने कहा कि जब तक हमारे भाई जेता और कुंपा ज़िंदा है, हम पर कोई आँच नहीं आ सकती। ये सुनकर जेता और कुंपा को लगा कि जब इस छोटी सी बच्ची को हम पर इतना विश्वास है और हम अपना विश्वास खो रहे हैं, उनमें नया संचार आ गया था। फिर हुआ गिरी सुमेल का वो महान युद्ध। जेता और कुंपा बड़ी वीरता से लड़े, लेकिन शेरशाह की सेना बहुत ज़्यादा थी। धीरे धीरे करते करते राजपूतों की सेना बिल्कुल समाप्त हो चुकी थी। अब बचे थे तो केवल दो, जेता और कुंपा। दोनों चारों ओर से शेरशाह की सेना से घिर चुके थे, लेकिन जो भी उनके पास आता वो उसे काट डालते। किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो आगे आकर लड़े। जेता और कुंपा सिर्फ़ दो और आसपास दस बीस हज़ार सैनिक, लेकिन फिर भी दो भारी पड़ रहे थे। इस पर शेर शाह ने उन पर दूर से ही तीर और भाले चलाने का आदेश दिया। इससे उनके हाथों पर काफ़ी चोटें लग चुकी थी, जिससे वो हथियार नहीं पकड़ पा रहे थे। काफ़ी प्रहार खाने के बाद दोनों नीचे गिर गए और गिरते ही कुंपा वीर गति को प्राप्त हो गए। जेता अभी भी नीचे गिरे हुए थे और उनकी मृत्यु हो चुकी है या नहीं हो चुकी है, ये देखने के लिए उनका एक घुड़सवार आगे बढ़ा और क्या हुआ आप खुद ही देख लो। बस यही थे राजपूत, निकल गई हवा। आथू। जय माँ भवानी। भाला उस सैनिक के आर पार होते हुए घोड़े को भी पार कर गया था। सब भौचक के रह गए थे, ये पलक झपकते क्या हो गया। शेर शाह की आँखें फटी की फटी रह गई। शेर शाह के सैनिक वहाँ से भागने लगे। तभी उन्हें एक जोरदार आवाज़ सुनाई दी, रुक जाओ कायरों। जैसे ही शेर शाह और उसके सैनिकों ने पीछे मुड़ के देखा तो कुछ ऐसा दृश्य उन्हें दिखाई दिया।
hindustan, hindustan,
ये हिंदुस्तान है शेर शाह। यहाँ का हर व्यक्ति सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन अपमान नहीं।
शेरशाह को जैता में अपना काल दिख रहा था। उसने अपने सैनिकों को आदेश दिया कि इसके ऊपर तीरों की बरसात कर दो। बहुत सारे तीर बरसाए गए। अब कहीं जाकर ये वीर वीर गति को प्राप्त हुआ। सिर्फ इतना ही नहीं, जब उस वीर जैता की लाश जमीन पर गिरी थी तब भी शेरशाह और उसके सैनिकों की हिम्मत नहीं थी कि उसके पास जाए, क्योंकि उन्हें डर था कहीं ये फिर से न खड़ा हो जाए। दो घंटे बाद जब शेरशाह को तसल्ली हो गई कि ये मर चुका है, तब उसके मुंह से अनायास ही निकल गया कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैंने हिंदुस्तान की बादशाहत खो दी थी। ऐसे वीरों को झुककर नमन करने को जी करता है। ऐसे वीरों के लिए मेरी तरफ से दो पंक्तियां। आओ झुककर नमन करें उन्हें जिनके हिस्से में ये मुकाम आता है। कितने खुशनसीब है वो लोग, खून जिनका वतन के काम आता है, खून जिनका वतन के काम आता है। मैं सिर्फ एक बात सोच रहा हूं कि काश मालदेव जी जैता और कुम्पा पर विश्वास करते तो शायद आज इतिहास कुछ और होता। शेरशाह को इतनी बुरी शिकस्त मिलती कि राजस्थान तो क्या, वो हिंदुस्तान में रहने का सपना भी छोड़ देता। तो दोस्तों ये थी वीर जैता और कुम्पा की कहानी। शायद आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कर दें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मुझसे फेसबुक पर जुड़ सकते हैं, Rathore Reaction पेज को लाइक करें। और अगर आप मेरे बारे में पर्सनल कुछ जानना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पर राज बना राठौड़ हमीरा करके सर्च कर लें, मुझे फॉलो कीजिए और मेरे बारे में जानकारी पाइए और कुछ आने वाले वीडियोज़ के बारे में भी। जय माँ भवानी, जय राजपुताना, जय हिंद।